फ्रेंड, इस ट्यूटोरियल में मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ how to autofit cells as you type on Excel. Excel sheet कोई भी सेल में अगर कुछ भी टाइप कर लेते हैं तो कॉलम साइज आपको मैन्युअली सेटिंग करना पड़ता है। बट मैं आपको एक टेक्निक सिखाने वाला हूँ जिसके जरिए अगर आप कोई भी सेल में कुछ भी टाइप कर लेते हैं तो कॉलम साइज ऑटोमेटिक एडजस्ट कर लेता है। तो ये कैसे हो जाता है जो मैं आप लोग को इस ट्यूटोरियल में सिखाने वाला हूँ। फॉलो माय वीडियो। फ्रेंड, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन में क्लिक करके सब्सक्राइब करें और इसके बाद यहाँ क्लिक करके ऑल बटन में क्लिक करें ताकि आपको आने वाले न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो ज्वाइन बटन में क्लिक करके आप हमारे मेंबर बन सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक्सेल ब्लैंक शीट लेना है। इसके बाद कोई भी सेल में अगर कुछ भी टाइप कर लेते हैं, लाइक में टाइप किया है आईडी और सीरियल नंबर, उसके बाद टैब प्रेस किया, देख सकते हैं कॉलम साइज। उसके बाद नेक्स्ट सेल में टाइप किया है कस्टमर नेम, बट यहाँ पे देख सकते हैं कॉलम साइज मैन्युअली सेटिंग करना पड़ता है, ठीक है। बट मैं अभी आप लोग को एक टेक्निक सिखाने वाला हूँ जिसके ज़रिए ये टेक्स्ट लिखने के साथ ये कॉलम साइज ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाता है। तो क्या करना होगा, पहले आपको शीट में जाना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ़िलहाल शीट वन है, तो अभी इस शीट वन में राइट क्लिक करना है। उसके बाद व्यू कोड में जाना है। Next view code coding page display हो जाता है। उसके बाद जनरल में सिलेक्टेड करके आपको वर्कशीट सिलेक्ट करना है। ओके, नेक्स्ट डिक्लेरेशन यहाँ पे देख सकते हो सिलेक्शन चेंजेस सिलेक्टेड है। Next private sub worksheet selection change में आपको सिंपल सा एक कोड लिखना है, सेल्स डॉट, उसके बाद एंटर कॉलम लिखना है और यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं एंटर कॉलम। नेक्स्ट डॉट लिखना है, उसके बाद ऑटो फिट सेलेक्ट करना है। टाइप किया है ऑटो, उसके बाद सजेशन आ जाता है। नेक्स्ट आपको नीचे ये ऑटो फिट में सिलेक्टेड करना है। उसके बाद इस कोड को सेव करना है, क्लिक सेव, फिर से click save, close the code and yes to save change. Next देख सकते हो यहाँ पे क्लिक किया है तो ये ऑटो सेट हो जाता है। बट मैं आपको न्यूली दिखाने वाला हूँ, जैसे लाइक देख सकते हो इस सेल में मैं अगर कुछ भी टाइप कराता हूँ, लाइक टाइप किया है, सीरियल नंबर टैप प्रेस किया है तो ये ऑटो फिट हो गया है। देख सकते हो ऑटोमेटिक कॉलम साइज एडजस्ट हो जाता है। नेक्स्ट फिर से नेक्स्ट सेल में ई थ्री सेल में मैंने टाइप किया है कस्टमर नेम, तो ये देख सकते हो कस्टमर नेम का साइज थोड़ा बड़ा है, तो ये देख सकते हो ऑटोमेटिक इसका साइज एडजस्ट कर लेता है। फिर से मैंने टाइप किया है नेक्स्ट सेल में एफ थ्री टाइप किया है प्रोडक्ट, तो प्रोडक्ट का साइज जितना है ये automatic product column size auto fit हो जाता है। फिर से सेल्स टाइप किया, सेल्स का साइज थोड़ा छोटा है तो ये ऑटोमेटिक Autofit साइज एडजस्ट कर लेते हैं। तो इस तरह आप एक्सेल शीट में ये कोड यूज़ करके Autofit कर सकते हैं और ऑटोमेटिकली सेल्स एडजस्ट कर लेते हैं व्हाइट साइज। तो इस तरह से आप ये सेटिंग कर सकते हैं। फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और अपने दोस्त लोगों को भी शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.